उन्नीस सौ बासठ के अंदर पूरा Galwan ही भारत ने गंवा दिया था, तो यहाँ पर यह क्लैश हुई कैसे? क्या यह सही है कि वर्तमान सरकार इस एरिया को वापस लेने की कोशिश कर रही है, जिसकी वजह से समस्याएँ हो रही हैं? पूरे सबूतों के साथ में देखेंगे कि कुछ लोग China का प्रोपेगेंडा इंडिया के ऊपर क्यों थोपते हैं और वर्तमान सरकार के पीछे तो वो हाथ धोकर क्यों पड़े हैं। और यह भी समझ में आ जाएगा कि प्रधानमंत्री ने यह स्टेटमेंट क्यों दिया था कि China नए तौर से भारत के अंदर नहीं घुसा है लद्दाख क्लैश के बाद। Galwan के अंदर झंडे वाली बात का सच बताने से पहले दो और प्रूफ देंगे। इसी प्रकार से प्रोपेगेंडा बनाया गया था, बिल्कुल झूठ बनाया गया था, वर्तमान सरकार के खिलाफ बनाया गया था। और उसके बाद समझ में आएगा कि Nehru परिवार के China के साथ में इतने मधुर संबंध कितने समय से हैं। डोकलाम विवाद के बाद में Galwan विवाद होता है। China कहता है कि भारत हमारे टेरिटरी में घुसकर हमारे सैनिकों को मार के गया है, मगर China की कोई बात मानता नहीं। देखिए, ये एक इंटरनेशनल बॉर्डर है जो 1962 से पहले यानी Nehru जी से पहले होता था, मगर Nehru जी के समय में बहुत सारा अक्साई चिन के ऊपर China ने कब्जा कर लिया। और ये जो बीच के अंदर लाइन है इसको एलएसी घोषित कर दिया गया। उन्नीस सौ बासठ के अंदर लद्दाख वाले एरिया में ही नहीं, अरुणाचल के अंदर भी China अंदर घुस आया था। और एनडीटीवी इस बात का खुलासा करने का श्रेय लेता है कि China ने अरुणाचल के अंदर एक गाँव बसा लिया है। देखिए, एनडीटीवी के ऊपर ही आरोप लगते हैं कि कांग्रेस पार्टी खासकर चिदम्बरम के साथ में उनके बहुत घनिष्ठ रिलेशन है, इकोनॉमिकल फाइनेंशियल टाइज भी है, मगर यह बात प्रूव्ड नहीं है। मगर यह बात बिल्कुल प्रूव है कि यह जो खबर है यह पूरी की पूरी तरीके से एक तरफा खबर थी और गलत खबर थी। गलत खबर इसलिए थी कि उन्नीस सौ बासठ के अंदर चीन ने जो कब्जा किया था उसके पहले उन्नीस सौ उनसठ के अंदर ही इस जगह के ऊपर चीन पहले से कब्जा कर चुका था जहाँ पर यह गाँव बना है। इस प्रकार की खबरें सरकार के खिलाफ जाती हैं कि उनकी विदेश नीति कोई काम नहीं कर रही, जबकि यह इलाका तो Nehru जी के समय से China के पास पहले से ही था। उसके बाद में देखिए एक सेकंड प्रोपेगेंडा आता है और वो कहता है कि देखिए एक और गाँव China ने यहां पर बना लिया है, हमारे पास में सैटेलाइट इमेजेस भी हैं। मगर जब ढंग से इस बात की तहकीकात की जाती है तो पता पड़ता है कि वो इंटरनेशनल बाउंड्री के अंदर वाले विलेज की बात कर रहे हैं और वहाँ पर China अपने गाँव बसाएगा या फिर एनडीटीवी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा, इंडिया इसको मना नहीं कर सकता। एक और न्यूज पोर्टल के अंदर इसका पर्दाफाश होता है कि ये अरुणाचल के नजदीक है, अरुणाचल में नहीं है। और अगर देखा जाए तो ये भूटान के पास आप बोल सकते हैं, भूटान का एरिया हो सकता है ये। मगर दोबारा से इस प्रकार का प्रोपेगेंडा सरकार के खिलाफ और छप्पन इंच को टारगेट करना, चौकीदार को टारगेट करना, एक आम सहमति सरकार के खिलाफ बनाने के लिए इस्तेमाल किया गया। अब आ जाते हैं राहुल गांधी की इस बात के ऊपर कि Galwan के ऊपर हमारा ही तिरंगा अच्छा लगता है और चीन को जवाब देना पड़ेगा, मोदी जी चुप्पी तोड़िए। तो जून के अंदर हिंदू के अंदर ये आर्टिकल छपा था, आप भी इसको पढ़ सकते हैं कि Galwan आखिर है किसका। उन्नीस सौ छप्पन के अंदर ये पूरा का पूरा एरिया भारत के मैप के अंदर आता था और यहां के जो प्रीमियर जोउ इनलाई थे उन्होंने इस बात को माना भी था। ये जो फोटो है ये बहुत ही रेयर है, माओ जेडोंग से मिल रही है राजन Nehru, जो कि Nehru जी के भाई की पत्नी यानी कि उनकी भाभी थी। Nehru जी के भाई China के अंदर एम्बेसडर भी थे और China Nehru जी को बहुत पसंद करता था। Nehru जी भी China के अंदर विजिट किया करते थे ब्रिटिश काल में भी। तो 1950 के अंदर China माना करता था कि Galwan वाला हिस्सा भारत का है, भारत के मैप में दिखाया करता था। मगर 1962 में China अचानक से कह देता है कि यह पूरी की पूरी वैली उनकी है, भारत के साथ में युद्ध हो गया था, Nehru जी यूनाइटेड नेशन नहीं गए थे। बहुत ही अजीबोगरीब घटना हो गई थी, Nehru जी यूनाइटेड नेशन नहीं गए, जबकि चीन ने भारत के ऊपर आक्रमण कर दिया था और यह पूरा का पूरा हिस्सा चीन ले जा चुका था, एलएसी के अपने अंदर कर चुका था। 2012 की यह खबर है कि China के अंदर Nehru का museum बनाया जाएगा उनके 50वीं एनिवर्सरी जब वो आए थे उसके बाद। तो अंग्रेजों के समय 1939 से 1940 Nehru जी China के अंदर थे और यह बात वहां की एक दीवार के ऊपर अंकित भी की है कि यहां पर Nehru जी रुकते थे। और यह कोई साधारण जगह नहीं थी, होटल वगैरह नहीं था, इंडियन एम्बेसी थी। ब्रिटिश काल के अंदर यहां पर Nehru जी रुका करते थे। और Nehru जी से लगाव इतना ज्यादा है वहां पर कि उसका जो सेकंड फ्लोर है वो पूरा का पूरा खाली छोड़ दिया कि यहां पर हम इस चीज को डिस्टर्ब नहीं करेंगे, ये Nehru जी की संपत्ति की तरीके से रखेंगे, उनका museum बना देंगे। वाह भाई वाह, China वाले जो करते हैं वो अंदर तक चुभ जाती है, समझ में आ जाता है माजरा क्या है। अब ये जो वर्तमान सरकार आती है इससे China घबराता है, उनको लगता है कि ये अक्साई चीन वापस ले लेंगे और इसी वजह से यहां पर 40 से 60 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर चीन की आर्मी बढ़त बनाने की कोशिश करती है। अब यहां पर आपको दिखाई दे जाएगा कि जो Galwan घाटी है वो यहां तक आती है, यानी कि पहले ये एलएसी यहां तक हुआ करता था China के हिसाब से, मगर जो clash हुआ है वो यहां पर हुआ है और China ये कह रहा है बार बार कि भारत हमारी बाउंड्री के अंदर घुस के आया है, जबकि भारत कुछ और कह रहा है। तो यहां पर एक बात आ जाती है कि क्या भारत Galwan वाला हिस्सा और उसके बाद में पूरा अक्साई चीन शामिल करने की कोशिश कर रहा है, जिस प्रकार से गृह मंत्री बयान भी दे चुके हैं। देखिए, एलएसी से China की तरफ का जो हिस्सा है वो तिब्बत का है, China का भी नहीं है, और वो तिब्बत वाले भारत का मानते हैं। भारत अगर उसको वापस लेने की कोशिश करता है तो उसका अधिकार है। अजीब बात यह है कि कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी बार बार जल्दबाजी मचाते हैं कि जितना भी चीनी कब्जा है उसको सत्य मान लेना चाहिए, जबकि भारत यह कह चुका है, राजनाथ जी का बयान है कि इंडिया कभी भी इस इलीगल ऑक्यूपेशन जो कि एलएसी बना रखा है उसको इंडिया नहीं मानेगा। वर्तमान सरकार के आने के बाद में गूगल के ऊपर भी जो मैप्स दिखाई देता था, अलग अलग जगह मैप्स दिखाई देते थे, उसके अंदर अक्साई चीन और पाकिस्तान ने जो ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसको भारत का हिस्सा दिखाया जा रहा है। पहले ऐसा नहीं दिखाया जाता था। और ये वाला एरिया Galwan वैली का जहां पर झंडा फहराया जा रहा है उस पर काफी सारा हिस्सा एलएसी के दूसरी तरफ पड़ता है, क्योंकि Galwan वैली का बहुत बड़ा हिस्सा एलएसी की तरफ 1962 से ही पड़ता रहा है। वहां का ये वीडियो है और इसका प्रोपेगेंडा बनाया जा रहा है। तो अपनी आंखें खुली रखिए, सबूतों के ऊपर नजर बना के रखिए और अपने दिमाग से सोचिए आपको कौन गुमराह कर रहा है। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।